अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे Sabudana Kheer. इसके अंदर हम मखाने ऐड करेंगे जो कि इसको और भी हेल्दी बनाएंगे। ना चिपचिपी बनेगी ना ही ये जलेगी। बहुत आसान सी रेसिपी है। चलिए रेसिपी की तरफ चलते हैं। Sabudana Kheer बनाने के लिए हमें आधे कप साबूदाने की ज़रूरत होगी। पहले आपने इसे अच्छे से धो लेना है। दो से तीन पानी से आप इसे धो लीजिए ताकि इसके अंदर जो भी गंदगी हो वो भी निकल जाए और जो इसका स्टार्च होता है वो भी निकल जाए। अब आपको क्या करना है, साफ़ पानी लेना है और इसके अंदर ऐड करना है। अक्सर ऐसा होता है कि साबूदाने की जो हम खीर बनाते हैं वो बहुत ही चिपचिपी बनती है। वो इसीलिए क्योंकि यहाँ पर ना आपको बस तीन से चार टेबलस्पून पानी में इसे भिगो कर रखना है एक घंटे के लिए। पानी का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा नहीं करना, वरना आपकी खीर जो है ना वो बहुत चिपचिपी बनकर तैयार होगी। एक पैन में लेना है वन टीस्पून घी। इसके अंदर हम ऐड करेंगे एक कप मखाने। ये डालकर आपको इसे हल्का गोल्डन ब्राउन करना है ताकि ये थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाए। वन टेबलस्पून काली वाली किशमिश और वन टेबलस्पून इसमें हमने डाली है ब्राउन वाली। ये दोनों डालकर भी आपको थोड़ा सा ना इसे फ्राई कर लेना है। अब देखिए बहुत ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना है। एक प्लेट में निकाल कर साइड पर रख देना है। अब वही पैन में हमने डालना है वन टीस्पून घी। घी के अंदर हमें ऐड करना है तीन लौंग, तीन इलायची। थोड़ा सा इसका फ्लेवर निकल जाए तो एक लीटर दूध ऐड करना है इसके अंदर। घी का तड़का लगाने से क्या होता है, आपका दूध जो है ना वो नीचे नहीं लगेगा। जब हम इसके अंदर साबूदाना ऐड करेंगे तो वो भी नहीं जलेगा। एक लीटर दूध डालकर आपने कम से कम इस वक्त ना इसे चार से पाँच मिनट के लिए पका लेना है। अच्छे से जब पक जाए तब आपने यहाँ पर साबूदाने को ऐड करना है जो कि हमने भिगो कर रखा था। हमने जो साबूदाने को भिगो कर रखा था आप देख सकते हैं इसके एक एक दाने कितने खिले खिले लग रहे हैं। इसीलिए ना आपकी खीर ना ही चिपकेगी और ना ही ये चिपचिपी बनकर तैयार होगी। बस इतना याद रखना है कि पानी ना उस वक्त भिगोने के लिए बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करना है। एक एक दाने खिले होंगे तो आपकी खीर भी बहुत अच्छी बनकर तैयार होगी। एक टेबलस्पून हमने ऐड किया बादाम का और एक टेबलस्पून हमने ऐड किया पिस्ते का। आप जो चाहे वो इसके अंदर ऐड कर सकते हैं ड्राई फ्रूट। अब हमने इसके अंदर ऐड करना है खुशबू और थोड़ा सा कलर चेंज होगा ज़ाफ़रान से, जो कि हमने दो पिंच का इस्तेमाल किया है। अब इसके अंदर जाएगी आधा टीस्पून इलायची पाउडर। सब कुछ मिक्स करना है। पहले हमने दूध को चार से पाँच मिनट अच्छे से पका लिया था। अब जब हम साबूदाना ऐड करेंगे तो बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है।
क्योंकि हमने इसे एक घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था, वैसे ही सॉफ्ट हो जाता है। अब इसके अंदर ऐड करेंगे आधा कप शुगर, या फिर आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कीजिए। अब इसके अंदर चले गए मखाने और किशमिश, ये डालकर आपको फिर से मिक्स करना है और एक बॉईल का इंतज़ार करना है। इस वक्त ना बहुत ज़्यादा अब आपको नहीं पकाना है। मखाने और किशमिश जब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे तो देखिए बॉईल आ चुका है। गैस की फ्लेम को हम कर देंगे ऑफ़। अब आप क्या कर सकते हैं, इसे ठंडा भी सर्व कर सकते हैं और गर्मा गर्म भी सर्व कर सकते हैं। कोई मिट्टी का बर्तन लीजिए और गर्मा गर्म सी ये साबूदाना और मखाना खीर डालिए, फ्रिज में रख दीजिए, एक घंटे बाद खाइए। बच्चों के लिए भी ये बहुत हेल्दी होती है और साथ-साथ आप भी इंजॉय कीजिए। बहुत ज़बरदस्त, बहुत यमी और बहुत कम टाइम में ये खीर बनकर तैयार हो जाती है और ऐसी है ना कि सभी को पसंद आएगी। बनाइए और मुझे अपने फीडबैक दीजिए। रेसिपी पसंद आए तो आपको करना है लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, ताकि अच्छी अच्छी रेसिपी का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।